कोब्रा बटा लंकिये जो जवान सहीद हो रहे हैं उनकों में भारत सरकार की वर से देश की वर से देश के इंदार्मंट्री स्री नरेंद्र मोर्डी जी की वर से स्रद्दान जली देता हूँ उनका इस सर्वोच बनिदान वियर्थ नहीं जाएगा यह लड़ाई को निर्णायत मोर पर पहुंचाने के लिए उनका बलिदान देश हमेशा याद रही है विगत कुछ वरसों में नक्सलियों के खिलाब लड़ाई नीर्णायक मोर पर पहुंची है इसको और आगे बढ़ाने का काम किया है हम दो मकाम और आगे बढ़े हैं आज 36 गड़ सासन के मुखेवंत्री बगेल जी के साथ कभी फोर्ज के अफसरों के साथ अभी रिवी मिटिंग भी की और रिवी मिटिंग के अंदर ये लड़ाई की गती किसी भी तरह से कम नहों ये सुजाव अफसरों की और से ही आए जो बताता है कि हमारे जवारों का मोरल अभी भी इंटेक्ट है और आगे बढ़े हैं और मैं देश को मिश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये लड़ाई रुकेगी नहीं और घती के साथ आगे बढ़ेगी और इसको हम अंजाम तक ले जाएंगे ये लड़ाई में अंत में नकसरवादियों के खिलाब हमारी विजय निस्ची थी और उसी ही जुल्ला हट में इस प्रकार के गटनाय सामने आती हैं विकास के मुर्चे पर भी धेर सारे काम हुए कोरोना के कारण थोड़ी गती विगत एक साल में मंद हुई है मगर मैं मानता हूं कि जितने भी सुझाव क्राइबल जन्प्रतियों दिक्की वरसे मुख्यमंत्रि 36 गड़ की वरसे 36 गड़ के सांसदों की वरसे मिले हैं वो सभी पर कारवाही चालू करें मैं आज 36 गड़ और भारत की जन्ता को विश्वास दिलाना चाहता हूं यह जो गटना हुई है इसके बाद यह लड़ाई और तीव्र करेंगे और यह लड़ाई को हम निश्चित रूप से विजय में परिवर्तिक करेंगे जो जवान सहीद हुए हैं उनके परिजनों को भी मैं यह बात कहना चाहता हूं कि आपके भाई ने आपके पती ने आपके बेटे ने जो देश के लिए सर्वोच बलिदान दिया है उसको देश कभी बूला नहीं सब्सक्राइब मैं भारत सरकार की वर से आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि संकट की दुख की इस गड़ी में पुरा देश आपके साथ खड़ा है मैं सहीद हुए हुए जवानों को स्रद्दान जली देना चाहता हूं और उन्ता सर्वोच बलिदान जो है वो फिर्थ नहीं जाएगा इसके लिए मैं देश को विश्वास्ति लाद़ा हूं